नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पावन है और आपका मेरी यूट्यूब चैनल में स्वागत है आज का लेसन एक गिटार स्ट्रमिंग प्रैक्टिस लेसन है यानि हमें एक बहुत ही पॉपलर स्ट्रमिंग पैटर्न को लेंगे जो कि मैंने अपने बहुत से लेसन में दिखाया भी है और हमसे साथ में बजाने की कोशिश करेंगे अगर आपको अपने स्ट्रमिंग को इंप्रूव करना है तो आपको इस लेसन से जरूर फायदा होगा तो ये जो पैटर्न हम देखने जा रहे हैं ये जैसा कि मैंने कहा ये बहुत से गानों में यूज़ किया गया है सबसे पहले मैं आपको कुछ पॉप्रल skaone के लेसन्स दिखाऊंगा जो मैंने ही पोस्ट किया है जिनमें ये पैटर्न यूज़ किया गया है तो आपको यह पुता चल जाएगा कि यह pattern किस तर से apply किया जाता है उसकी बाद मैं आपको दिरी दिरी यह pattern बजा के दिखाऊँगा हम बहुत ही simple chords लेके चलेंगे मैं A minor में बजाऊँगा आप चाहे तो किसी भी की में बजा सकते हैं और बजाते वक्त मैं आपको स्क्रीन पे सारे beats भी दिखाऊँगा और लेस्न के एंड मैं मैं आपको कुछ टिप्स जरूर दे के जाऊँगा ताकि आप अपने स्रॉमिंग को इंप्रूव कर सकें चाहे आप कोई भी pattern बजाएं इस स्रॉमिंग pattern पर मैंने आज तक जितने भी लेस्न पनाया है उनके लिंक्स मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर दूँगा तो आईए मैं आपको अपने ही कुछ लेस्न के क्लिप्स दिखाता हूँ जहां पर मैंने ये pattern यूज किया गया तो अभी जो आपने pattern देखा आईए हमसे साथ बजाने की कोशिश करते हैं मैं धीरे धीरे बजाने की कोशिश करूँगा और जिसा कि मैंने शुरूर में कहा सारे chords और beats स्क्रीम पर भी लिखे होंगे आप मेरे साथ में बजाने की ज़रूर कोशिश करें और हाँ आप देखेंगे कि मैं हमेशा के तरह पिक के जगा अपने fingers यूज करता हूँ याने की उंगलियों से बजाता हूँ आप चाहें तो पिक के साथ बजाएं आपके हाथों का action वही रहेगा चुकि मैं स्क्रीम पर दिखाऊंगा आपके हाँ आपके हाँ आपके हाँ आपके हाँ आपके हाँ कर दो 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 कर तो अमीद करता हूँ आपको यह प्रैक्टिस लेसन पसंद आया जाने के पहले मैं आपको कुछ स्ट्रमिंग के उपर टिप्स देना चाहूंगा तीन बातें शेयर करूंगा अगर आपको अपनी स्ट्रमिंग इंप्रूव करनी है तो आप इन तीन बातों पर गौर करें आप देखें कि आपको बहुत फायदा होगा सबसे पहली बात आपकी टाइमिंग सही होने चाहिए और टाइमिंग को इंप्रूव करने के लिए आपको ट्रैक के साथ बजाना पड़ेगा यानि की बीट के साथ बजाना पड़ेगा आप किसी भी गाने को ले लें जो आपको पसंद हो और उसके साथ बजाने की कोशिश करें अगर आप गानों के साथ नब जापाएं तो आप किसी भी मेट्रोनों आप यानि की बीट आप को डाउनलोड कर लें बीट को आउन कर लें और जो भी आपको टेम्पो पसंद हो जो भी बीट पसंद हो उसके साथ आप धीरे-धीरे स्ट्रम करने की कोशिश करें आप जितना beat के साथ बजाएंगे, जितना track के साथ बजाएंगे, आप देखेंगे, आपके strumming के timing में बहुत improvement आएगा दूसरी बात, आपके हातों का जो action है, वो हमेशा down up, down up चलना चाहिए आप चाहिए, पिक यूज़ करें, यानि कि प्लेक्टरम, या मेरी तरफ fingers यूज़ करें, down up, down up continuously चलना चाहिए आप देखेंगे मेरे सारे ही lessons में, जहाँ जहाँ down up के बीच में gaps है, मैं वो stroke अगर skip भी करता हूँ तो मेरे हातों का movement जो है, वो ही down up, down up का rhythm जो है maintain किये रहता है अगर ये down up, down up का जो आप सिलसला है, इसको आप maintain करके कोई भी pattern बजाएंगे तो आप देखेंगे, आपको बहुत से patterns master करने में आसानी होगी और तीसरी बात, आप चाहें जो भी chord का जेप बजाएं, आप हमेशा कोशिच करें कि जो strings हैं, हर एक string की आवाज clear आनी चाहिए stroke बजाने से पहले, हर एक string को आप एक के बाद एक बजा कर देखें, हर एक की आवाज clear आनी चाहिए और उनके levels भी बराबर होने चाहिए, इससे आपकी strumming की जो quality है, बहुत ज़्यादा improve होगी वैसे तो और भी बहुत से tips हैं, कोशिच करूँगा, आगे के lessons में आपको वो भी tips ज़रूर बताओं आज के लिए यही रुकते हैं, उमीद करता हूँ आपको यह lesson पसंद आया, आप अपने मुझे comments और feedback ज़रूर भेजें, मैं कोशिच करूँगा, ऐसे ही practice lessons और भी post करूँ, तो और ले lesson तक फिर मिलते हैं, शुक्रिया